पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, नाम तो आपने सुना ही होगा, एक नहीं दो नहीं बल्कि सैंतीस मामले इन पर दर्ज हैं। और अब कुछ ऐसा हुआ है जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था या इतिहास में भी कभी ऐसा नहीं हुआ होगा जो अब डोनाल्ड ट्रंप के साथ हुआ है। क्या है पूरी खबर, आपको अगर इसकी हम जानकारी दें तो आपको बता दें कि अमेरिका के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी पूर्व राष्ट्रपति को इस तरह से कोर्ट में सरेंडर करना पड़ा है। पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने Miami court में न सिर्फ सरेंडर किया बल्कि अपनी गिरफ्तारी भी दे दी। वो पैंतालीस मिनट तक पुलिस कस्टडी में रहे। इसके बाद उन्हें कोर्ट ने बिना शर्त जमानत भी दे दी। कोर्ट में ट्रंप लगातार खुद को निर्दोष बताते रहे और उन पर लगाए गए आरोपों को राजनीतिक साजिश का उनके द्वारा करार भी दिया गया। देखिए, ऐसा पहली बार नहीं है जब ट्रंप को कानूनी तौर पर जमानत लेनी पड़ी हो। इससे पहले भी अप्रैल में ही हश मनी के मामले में भी उन्हें कोर्ट से जमानत लेनी पड़ी थी। पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने बुधवार को Miami court में सरेंडर किया। उन पर खुफिया दस्तावेजों को व्हाइट हाउस से बाहर निकालने का आरोप लगा था। सरेंडर के बाद उन्होंने पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद कोर्ट में उन्हें पेश किया गया। कार्रवाई खत्म होने के बाद उन्हें जमानत दे दी गई। हालांकि ये मामला राजनीति से प्रेरित बताया जा रहा है। अब ये पूरा मामला क्या है, थोड़ा सा आपको इस बारे में भी बता देते हैं। पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर व्हाइट हाउस से खुफिया डॉक्यूमेंट्स को बाहर लाने का आरोप लगा है। ऐसा कहा जाता है कि जनवरी दो हज़ार इक्कीस में व्हाइट हाउस छोड़ते वक्त वो C I A national security of Pentagon से जुड़ी हुई खुफिया फाइलों के साथ उन्हें अपने साथ ले आए थे। ये दस्तावेज उन्होंने फ्लोरिडा के मार ए लागो स्टेट में रखे थे। अगस्त दो हज़ार बाईस में एफ बी आई ने इस रिपोर्ट पर छापा मारकर ऐसे तकरीबन ग्यारह हज़ार खुफिया डॉक्यूमेंट्स को पकड़ा था। इनमें से कुछ ऐसे थे जो टॉप सीक्रेट भी थे। पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर एक नहीं दो नहीं बल्कि सैंतीस आपराधिक मामले दर्ज हैं। इनमें से सर्वाधिक इकतीस मामले गोपनीय डॉक्यूमेंट से जुड़े हैं। इन सभी में जासूसी अधिनियम के तहत साजिश रचने, न्याय की प्रक्रिया में बाधा डालने संबंधित आरोपों को झेल रहे हैं वो। अमेरिका में जासूसी अधिनियम तब लगता है जब राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े डॉक्यूमेंट से छेड़छाड़ हो जाती है। वहीं आपको ये भी बता दें कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद बने इस अधिनियम के मामले में सबसे ज़्यादा ओबामा और ट्रंप प्रशासन के अधिकारियों पर मामले दर्ज किए गए थे। अब एफ बी आई को ट्रंप की एक ऑडियो क्लिप भी मिली। एजेंसियों का दावा है कि इसमें ट्रंप खुद को व्हाइट हाउस से क्लासिफाइड दस्तावेज लाने की बात को स्वीकार कर रहे हैं। इतना ही नहीं, जो स्काई न्यूज़ की एक रिपोर्ट भी सामने आई थी, इस रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप ने इन दस्तावेजों को बॉल रूम में रखा था। इस मामले में जो चार्जशीट पेश की गई थी उसमें आरोप था कि ट्रंप ने खुफिया दस्तावेजों को ऐसी जगह पर रखा है जहां पर कई मेहमानों का आना जाना था। ऐसे में उन पर राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरे में डालने का मुकदमा भी दर्ज किया गया। व्हाइट हाउस से जो खुफिया डॉक्यूमेंट्स निकाले गए थे उनमें कई खुफिया जानकारियां थी। The Washington post की एक रिपोर्ट सामने आई थी, उनके मुताबिक ऐसे कई सारे डॉक्यूमेंट्स थे जो अमेरिका की राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा हो सकते थे। जो डॉक्यूमेंट्स निकाले गए थे उन पर व्हाइट हाउस के बेहद चुनिंदा अफसरों को ही जाने की इजाज़त दी जाती थी। तो ट्रंप के साथ ही पहली बार हुआ है और इससे पहले कभी नहीं हुआ है, लेकिन ट्रंप ने स्वीकार भी किया है, उनके द्वारा सरेंडर भी किया गया है। चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अभी के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए। इसी तरह के तमाम इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए, फैक्ट्स के लिए, इन्फॉर्मेशन के लिए, खबरों के लिए आप जुड़े रहें हमारे साथ। आप देख रहे थे इंडिया समाचार सत्ताईस, मैं हूं आपके साथ स्वाति ठाकुर।